हेलो एवरीवन, आज की video में हम बात करेंगे कि fraction को कैसे add किया जाता है और कैसे subtract किया जाता है, यानी इसके ऊपर जो भी ऑपरेशन किया जाता है जैसे addition, subtraction, multiplication या division, वो कैसे अप्लाई होते हैं। लास्ट video में हमने ये देखा था कि fraction क्या होती है और किस किस टाइप की होती है, fraction को कैसे कंपेयर किया जाता है। तो अब हम देखेंगे कि fraction के ऊपर जो भी ऑपरेशन लगाए जाते हैं वो कैसे अप्लाई होते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि fraction को add कैसे करते हैं। कि हमारे पास क्वेश्चन है जिसमें हमें तीन fraction गिवन है, seven by ten, two by five and three by two. अब हमें इसे add करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, जितने भी हमारे पास नीचे नंबर हैं, थ्री डिनोमिनेटर है हमारे पास, हम इन तीनों का एलसीएम लेंगे, टेन, फाइव और टू। हम इनका एलसीएम लेंगे तो सबसे पहले टू से करते हैं, टू फाइव जा टेन, वन टू वन जा टू, यहाँ पे फाइव आएगा क्योंकि जो फाइव है वो टू से divide नहीं होगा। फिर हम फाइव से करेंगे, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव एंड फाइव वन जा फाइव, यानी जो हमारा एलसीएम आएगा वो आएगा हमारा टू, ये वन आएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव एंड फाइव वन जा फाइव, टू फाइव जा टेन। अब हमारा जो एलसीएम आया वो है हमारा टेन। तो यहाँ पे हम अपना एलसीएम लिखेंगे और अब देखेंगे कि जो टेन है, यहाँ पे जो टेन है, फर्स्ट हम देखेंगे टेन के टेबल में टेन कहाँ पे आता है, वन पे, टेन वन जा टेन, यानी हम सेवन को multiply करेंगे वन से, प्लस फिर हम देखेंगे यहाँ पे फाइव, अब फाइव के टेबल में टेन कहाँ पे आता है, टू पे, फाइव टू जा टेन, यानी इस टू को टू पे आता है तो टू से multiply करेंगे, प्लस पहले ये वाली टर्म लिखेंगे। फिर हम देखते हैं कि टेन की टेबल में टू का, टेन टू की टेबल में कहाँ पे आता है, फाइव पे, टू फाइव जा टेन, तो हम थ्री को फाइव से multiply करेंगे। अब हम इनको सोल्व करते हैं, सेवन वन जा सेवन, टू टू जा फोर, फाइव थ्री जा फिफ्टीन बाई टेन। अब इनको add करेंगे तो ये आएगा हमारा ट्वेंटी सिक्स बाई टेन। तो इस तरह हम fraction को add करते हैं। पहले हम उनका एलसीएम लेंगे और फिर यहाँ पे जो नंबर आएगा हमारा एलसीएम, तो हम यहाँ इसके डिनोमिनेटर के साथ उसको चेक करेंगे। अब यहाँ पे जो नंबर है वो इसको कहाँ पे divide करता है, तो उस नंबर से इसको multiply करेंगे। अब फाइव टेन को divide करता है टू पे, तो टू को multiply किया टू से। अब टू टेन को divide करता है फाइव पे, तो फाइव को multiply करेंगे थ्री से, और फिर इनको सोल्व कर लेंगे, उनको add कर देंगे और यहाँ पे आएगा हमारा ट्वेंटी सिक्स बाई टेन। तो इस तरह हम fraction को add करते हैं। एक सम और देखते हैं, जैसे यहाँ पे हमें एक मिक्स्ड fraction गिवन है, तो पहले हम क्या करेंगे, इस मिक्स्ड fraction को इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इसको इससे multiply करेंगे, टू थ्री जा सिक्स प्लस टू एट, यानी एट बाई थ्री प्लस, अब इसको इससे multiply करेंगे, थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन, यानी सेवन बाई टू। अब नीचे हमारे पास नंबर है थ्री और टू। अब ये डिनोमिनेटर का हमें क्या करना है, एलसीएम लेना है। तो जब हम इनका एलसीएम लेंगे तो हमें मिलेगा सिक्स।
अब थ्री की टेबल में सिक्स कहाँ पे आता है? टू पर तो एट की multiply करेंगे हम टू से। फिर टू की टेबल में सिक्स कहाँ पे आता है? थ्री पर तो सेवन की multiply करेंगे हम थ्री से। यानी ये नंबर इसको divide जहाँ पे करता है, उस नंबर की multiply हम इससे करते हैं। देखिए, जैसे सिक्स को जब हम टू से divide करते हैं तो हमें मिलता है थ्री। तो ये जो थ्री है, जो हमारा क्वोशेंट आया, उसकी multiply हम इस सेवन से करते हैं। यानी एट टू जा सिक्सटीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन बाई सिक्स, ये मिलेगा हमें सेवन और थ्री, यानी थर्टी सेवन बाई सिक्स। तो ये थी कि fraction को add कैसे करते हैं। अब सेम ही तरीके से हम इसको subtract भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमें क्वेश्चन गिवन है two minus three by five, ये तो हमारा एक वोल है और ये हमारी fraction है। तो ये जब भी हमारे पास इस तरह कोई नंबर हो तो हम इसके नीचे वन लिख सकते हैं, उसे fraction की वैल्यू पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे जो इनके नीचे जो नंबर है हमारे, जो डिनोमिनेटर है, जब उनका एलसीएम लेंगे तो वो आएगा हमारा फाइव। तो वन की टेबल में फाइव कहाँ पे आता है? फाइव पर। तो टू को multiply करेंगे हम फाइव से, माइनस फाइव की टेबल में फाइव आता है वन पे, तो थ्री को multiply करेंगे हम वन से। तो ये मिलेगा हमें टू फाइव या ten minus three divided by five. और टेन में से थ्री subtract करेंगे तो आएगा सेवन और नीचे आएगा हमारा फाइव। तो इस तरह हम इसको subtract करेंगे। जैसे एडिशन है वैसे ही सब subtraction है, बस हमें उसमें add करना है और उसमें subtract कर देना है। देखिए क्वेश्चन है हमारा eight one by two and minus three by five by eight. तो पहले तो हम इसको इम्प्रॉपर इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट करेंगे, तो उसके लिए आएगा हमारा एट टू जा सिक्सटीन और one seventeen, seventeen by two minus eight three जा ट्वेंटी फोर और five twenty nine, twenty nine by eight. अब हम इन दोनों की एलसीएम लेंगे तो हमें मिलेगा टू वन जा टू, टू फोर जा एट, फिर ये फोर है तो ये फोर से ही कर सकते हैं हम इसको, क्योंकि और कोई नंबर है नहीं हमारे पास। तो जो एलसीएम आएगा हमारा वो आएगा two into four is equal to eight. तो हमारा एलसीएम आया एट। अब टू की टेबल में एट आता है फोर पे, तो सेवनटीन को multiply करेंगे फोर से। एट की टेबल में एट आता है वन पे, तो ट्वेंटी नाइन को multiply करेंगे वन से, तो सेवन फोर जा sixty eight minus twenty nine by eight. इसको subtract करेंगे तो यहाँ पे आएगा नाइन और यहाँ पे आएगा थ्री, यानी थर्टी नाइन बाई एट। तो इस तरह हम fraction को add और subtract करते हैं। अब देखते हैं कि जब अगर हमें fraction में multiplication या division करनी है तो वो कैसे करेंगे।
Multiplication में बड़ा सिंपल है कि जो हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर गिवन है, हमें क्या करना है, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से multiply कर देना है और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से multiply कर देना है। तो क्योंकि यहाँ पे हमें पहले मिक्स्ड fraction गिवन है तो हम इसे इम्प्रॉपर fraction, fraction में कन्वर्ट करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, two by three multiply five four जा ट्वेंटी और one twenty one, twenty one by sorry four, यहाँ पे फोर आएगा। अब हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से multiply कर देते हैं और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो इस तरह हमें अपनी multiplication का आंसर मिल गया। जैसे यहाँ पे फोर्टी टू बाई ट्वेल्व है, अगर इस, ये दोनों नंबर किसी एक सेम नंबर से divide होते हैं तो हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए जैसे ये टू से भी divide होगा, ये टू से भी divide हो जाएगा। जब हम इसे टू से कट करेंगे तो हमें मिलेगा टू टू जा फोर, टू वन जा टू, इसको करेंगे तो मिलेगा टू सिक्स जा ट्वेल्व। हम इसको आगे भी कट सक, कट कर सकते हैं, जैसे थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री टू जा सिक्स। तो जो हमारी multiplication है वो यहाँ भी राइट है, लेकिन अगर हमें बोला जाए कि इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखो तो हम इस तरह इसको कॉमन नंबर से divide करके इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इस नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा nine by five multiply three by five. तो इसमें हम सिंपल ही करेंगे, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से multiply कर देंगे और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो इस तरह हम अपनी multiplication को, सॉरी, अपनी fraction को multiply करते हैं। नेक्स्ट है हमारा division। अब division में क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे हमें नंबर गिवन है six divided by five one by three, तो पहले तो हम इसको इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट करते हैं। फाइव थ्री जो फिफ्टीन और वन सिक्सटीन बाई थ्री। अब हमें क्या करना, जो ये नंबर है division के बाद जो हमें नंबर दिया है इसका रेसिप्रोकल लेंगे। जो ये divide का साइन है ये multiply में कन्वर्ट हो जाएगा और ये उल्टा हो जाएगा, यानी इसका रेसिप्रोकल आ जाएगा यहाँ पे। अब हमें सेम ऐसे ही करना जैसे हमने ऊपर multiplication करी थी, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से multiply करेंगे और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। अब अगर, अगर हमें इसे सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है तो हम इसको कट कर सकते हैं टू से, टू नाइन जा एटीन, टू एट जा सिक्सटीन। ऐसे एक, एक क्वेश्चन और देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास five one by six and divided nine by two. तो पहले तो हम इसको इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट करते हैं। सिक्स फाइव जा थर्टी और one thirty one by six, division के साइन है जो उसको multiply में कन्वर्ट कर देंगे और इस ये जो नंबर हमें गिवन है इसका यहाँ पे रेसिप्रोकल लिख देंगे। अब हम इसको न्यूमरेटर से न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से अब इसको भी अगर सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना है तो ये दोनों ही इवन नंबर है। हम इसको टू से divide करते हैं, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन। तो इस तरह हम अपने fraction को add कर सकते हैं, subtract कर सकते हैं, multiply कर सकते हैं और divide कर सकते हैं। तो हमने आज देखा कि हम अपने जो fraction है उस पर ये सारे ऑपरेशन कैसे अप्लाई करते हैं। तो आज की video में इतना ही। Thank you.